देखिए, कुंडली को पढ़ने के लिए या समझने के लिए चार्ट को समझना बहुत जरूरी है, जिसे हम लग्न चार्ट भी कहते हैं। आपने एक बार लग्न चार्ट को समझ लिया ना, तो आप कुंडली का 50% हिस्सा समझ गए हैं। देखिए, मैं ये बात नहीं कर रहा हूं कि वहां पे कौन से ग्रह बैठे हुए हैं या कुंडली में क्या लिखा हुआ है। अपन बात कर रहे हैं चार्ट के बारे में। मैंने इसके पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें हर भाव, जो चार्ट के अंदर भाव होते हैं बारह, उनके बारे में एक्सप्लेन किया है, जो जानना बहुत जरूरी है। आज हम जो चर्चा कर रहे हैं वो कर रहे हैं कि कुंडली का जो चार्ट होता है उसमें जो नंबर लिखे रहते हैं उसका क्या महत्व है, ग्रह क्या है, क्या लिखा है, वो सब छोड़िए, अभी अपन बात करेंगे नंबर्स की। कोई भी कुंडली लग्न से ही स्टार्ट होती है। तो जैसे आपके लग्न में यदि बारह अंक लिखा है तो वो बारह, फिर एक, फिर दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, ऐसे बारह भावों तक जाएगी और ग्यारह पे खत्म होगी। ये जो नंबर्स लिखे होते हैं ये राशियां होती हैं। मैंने अपने पहले वीडियो में भी आपको बता चुका हूं कि राशियों को याद करना बहुत जरूरी है, अर्थात राशियों का सीक्वेंस, राशियों और उनके स्वामी को याद करना बहुत जरूरी है। जैसे बारह नंबर की राशि है तो बारह नंबर की राशि है मीन, जिसके स्वामी है बृहस्पति अर्थात गुरु। उसके बाद एक नंबर, एक नंबर की राशि है मेष, जिसके स्वामी है मंगल। उसके बाद दो नंबर जिसकी राशि है वृष, जिसके स्वामी है शुक्र। उसके बाद मिथुन, तीन नंबर का जो अंक है वो मिथुन राशि को मिला है, जिसके स्वामी हैं कौन? बुध। फिर चार नंबर की राशि है कर्क, जिसके स्वामी है चंद्र। और पांच नंबर की राशि है सिंह, जिसके स्वामी है सूर्य। छठवें नंबर की जो राशि है वो कन्या को मिली है, जिसके स्वामी है बुध। सातवें नंबर की राशि तुला को मिली है, जिसके स्वामी है शुक्र। आठवें नंबर की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि, जिसके स्वामी है मंगल। एवं नौ अंक मिला है धनु राशि को, जिसके स्वामी है बृहस्पति अर्थात गुरु। दसवीं राशि और ग्यारहवीं राशि मकर और कुंभ शनिदेव को मिली है और बारहवीं राशि पुनः बृहस्पति को। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। धन्यवाद।